पूजा के थाले लेकर कहां जा रहे थे? वो कहां का? पूजा कोई ले गए हैं। वो तुमव और देवर जी ने यहां से ना जाने को फैसलों किया है। इसलिए भगवान के गोड गिरे गए हुए है। चलो, रात बहुत हो गई, अब तुमव जाकर सो जाओ। इलो दूद का गिलास, देवर जी को दे दियो, समल्गी। अब तुमव जाओ। दो जाओ। झाल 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 जी किसका कवरा है वह के लिए बंद क्यो है ऐसा क्या है यहाँ झाल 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 चंपत् तू? और तूने मुझे क्यों रोका? अच्छा यही में हुई अगर यह वक्त आप यहां से चली जाएंगे और अगर बड़े मालिक ने आपको यहां देख लिया तो अनर्थ हो जाएगा लेकिन क्यों? बड़े मालिक को आदेश है हमाई सब को मानना पड़े है किसी के अंदर जाने से परिशानी क्या हो सकती? बड़े मालिक का हुकुम पत्थर की लकीर है यह घर माई और इससे जियादा हमाई नहीं पता चंपा ठीक कह रही है नहीं दुने अगर पिताजी नहीं जाते हैं कि यह कमरा मको उजाए तो हमें जित करने की का जरूरत? पिताजी पूझा करके लोटते होंगे हमें इहां देखेंगे तो गुस्सा ही जाएंगे चलो अगर मेरा बस चलता ना तो तुम जैसे लड़की से शादी करना तो तूर तूर तूम्हारी परचाई दू मेरी उपर नहीं पढ़ने ते था लगत्मों से हम पती-पत्नी है लेकि कभी मैं दिल से तुम्हें अपनी पत्नी का दर्जदा नहीं ते सकता आप चेंज कर लीजिए मैं अपके लिए खाना लगाती हो तब तक अपलीज यार इतने बुरे दिन नहीं आए मेरे कि तुम्हारे साथ बैख कर तुम जैसी गवार के हाथ का खाना को तुमने मेरी जिंदगी बरबाद कर दी तुम्हारे साथ होटल में हर्गिस नहीं रुख सकता संजी तो किसी अगर मुझे हाथ तुम्हारे साथ देख लिया तो मसाग बन जायेका मेरे निकिन, वो जो हमारे गर में एक कमरा है ना? जिसमें तारह लगावा है चंपा बता रही थी कि उस कमरे के अंदर किसी को जाने की जाज़त नहीं है ऐसा क्यों? ऐसा पिता जी कहती है इसलिए और वहां कोई रहता नहीं है इसलिए वहां पे लॉक लगा हुआ है लेकिन तुम्हें हमार जाने की कोई ज़रूत नहीं है तुम जूट बोल रहे हो ना? क्योंकि जैसे इस सवाल पर तुमने मुझे उस कमरे में जाने से मना किया बिल्कुल वैसे ही सुमन भाभी न और चंपा ने मुझे इस कमरे में जाने से मना किया था चानवी एसा कुछ नहीं है मैं मैं सच क्या रहा हूँ सच ऐसे नजरे चुरा करने ही का जाता ने कि चलो ना बताओ ना ऐसा क्या है उस कमरे के अंदर क्योंकि उस दिन जब हम छट पर गए थे ना तुम्हारे आने से पहले उसी जगे मैंने मैंने किसी का साया देखा था चानवी तुम्हें क्या बेकार की बाते कर रही हो अबी नैसी मना किया होगा और मैं तुम्हें छूट नहीं बोल रहा मैं ये बात अवाइड कर रहा था इसलिए क्योंकि मुझे इस बात का जवाब खुद नहीं मालूँ लेकिन निकिन उन्ट ये वक्त सवाल जवाब कर नहीं है अबी तुम्हें सो जाओ कल मैं तुम्हें पूरा गाउं खुमाँगा सच बिलफुल सच बिलफुल सच बिलफुल अरवाद अज में लेक बहुत बड़ा दिन है मेरी वजह से पापा की जान चले गए लेकिन आज मैं चाहता हूं कि श्यतिच की जिन्दकी से खात्रा टल जाए बहले ही इसकी वजह से मुझे कुछ हो जाएं मुझे मन्सूर है लेकिन प्लीज श्यतिच को ठीक कर तो भगवाद श्यतिच को ठीक कर श्यतिच को ठीक कर अबनुजी आप जो पूछेंगे आम जरूरूर बताएंगे ठाकु साहब अरे छोटे आओ जी अच्छा तुम्हें आ गए नहीं तो हम बड़ी भव को भेजने वाले तुम्हाई बुलाने के लिए नहीं दुलन जे हैं पंडेत यमना प्रशात्र पाठी हमाय खांदानी पंडेत अरे आसिरवाद लो कल्यान कल्यान सवभाग्यवती समझो अपने आपको नहीं दुधन जो बड़े ठाकुर के घर की बहु बनने का सवभाग्य मिला अब बड़े ठाकुर जो कहें उसे आदेश मानका चलना खड़ी-खड़ी मूँ का देखने नहीं तुर रहा हाथ दिखाओ पंडेजी को कर दो सब पीक है काओ जा रहे है जी पिता जी जानरी को अपने गाउं और खेर दिखाने जा रहा हूं जाओ गाउं की रोनत कहां देखी होगी अब सहर में पली बड़ी है गाउं दिखा दो जाओ क्वेश है जानरी को अगाई जा जात्राइब्स दिखा जाओ जात्राइबदेगा जात्राइब्स का जिए टे जाओ़ी जाओ पेडि़ कि अपने अगाई जाओं ग्याओं नेक्षण दोंत। झाल झाल टॉक्टर साब, क्या हुआ? झाल डॉक्रेशन, तेरा लाख लाख शुक्रा है डॉक्रेशन, क्या हम च्छितित से मिल सकते अभी? नहीं, अभी ओने आराम करने दीजे और भगवान से दुआ कीजे कि आपके पती की बाड़ी दूसरी किड्नी को एसेप्ट कर सके ऐसा ही होगा, डॉक्टर साब भगवान इतना बूरा तो नहीं है कि वो खशितिज के साथ कुछ कहलेद करे डॉक्टर साब, मैं उस अंसान से मिलना चाहती हूँ जिसने खशितिज को अपनी किड्नी दिये देखे, मैंने आपको पहले भी बताया था कि वो शक्स नहीं चाहता कि उसका नाम सामने आए देखे, उसने बहुत बड़ा आसान किया है हम पर मैं बस उसका शुक्रियादा करना चाहती हूँ एक बार मुझे मिलने दीचे, प्लीज डॉक्टर ठीक है वो वहाँ उस सरफ उस कमरे में है जाए और जाके मिलीचे का हुआ पंड़जी नई दूलन का हाथ देकर आपका मुखमंडल कैसा बदल के ठाकूर सहाब आपकी इस बहु के कदम इस घर का नक्षा बदल देंगे यह आपकी सत्ता को चुनौती दे सकती है आपके नियम और कानून के खिलाब जा सकती है हमाई खिलाब हमाई खिलाब जाएगी है सहर की मूड़ी अरे पंडी जी ऐसा लगता है कि हाथ की रेखाए पड़ते पड़ते आंके चुन्दिया गई है आंके और हम तो वह हैं ये को आगे भगवान भी आजाए ना तो वह भी अपना फैसला बदल दे तो ये शेहर की मूडी का करेगी थाकुर सहाब मैंने वही बताया जो मैंने पड़ा जे घर का मुकद्दर हाथ की रेखा से नाए हमारे नियम से लिखा जात है और हमाई मरजी जे घर का मुकद्दर है जे को खिलाप कोई नी जह सकता है थाकुर सहर फिर भी मेरे आनुभव के अनुसार मुझे लगता है के इतहास अपने आप को पिर द हule आए मौनफ। है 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 हुए कर दो कर दो कर दिदी को पता तो नहीं चल गया शित्रच को किद्डी मैंने डोनेत की नेनी से पहले दिदी मुझे यहाँ देकर मुझे यहाँ से भागना होगा इस्क्यूज में मैम यहाँ कुछ इंजेक्शन डॉक्टर ने लिखें प्लीज सल्दी आईए ची ठीक है कर दो कि अप्लीज जाइस से ब्सक्राव 5-दोर्टत धच्याल थैप boule झाल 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 तुम्हारा गाउ सच में बहुत सुन्दर है अगर तुम गुस्से में मुझे शिहर ले जाते तो तुम्हें सब तुछ नहीं देख पाती अच्छा मैंने तुम्हें गाउ दिखाए गाउ के खेद दिखाए अब तुम प्लीज जदी से एकलास पाली प्ला तो बहुत प्यास लगी है ठीक है तुम कमरे में जाके बैठो में लेकर आदी ठीक है और अगर बड़े मालिक ने आपको यहां देख लिया तो अनर्थ हो जाएगा यह किसी पर जाए है कौन सा रासे जोई घरवाली मेलकर मतसे जिपा रहे है आज तो इस रास का पता लगा करी रहोंगी मैं कर दो कर दो कर दो है झाल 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 झाल